हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English. प्रिय व्यूअर्स, दृष्टि IAS के नए प्रोग्राम Prelims Practice Quiz में हम यूपीएससी और अलग-अलग स्टेट पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को विश्लेषण के साथ हल करेंगे। जानकारी के साथ-साथ सही उत्तर का चयन करते समय कौन से ट्रिक कारगर साबित होते हैं उन्हें भी सीखेंगे। विकल्पों की छंटनी करना, बुनियादी अवधारणा को समझना, तथ्यों और अतिवादी व विशेष शब्दों पर ध्यान देने का अभ्यास करने की भी कोशिश करेंगे। इस कार्यक्रम के तहत हम हर एपिसोड में पांच सवालों को हल करेंगे। टीम दृष्टि द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज नामक पुस्तक श्रृंखला को आधार बनाइए। इसमें यूपीएससी समेत विभिन्न प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए करीब आठ से दस हजार प्रश्नों का संकलन उत्तर व विश्लेषण के साथ तैयार किया गया है। इस सीरीज की कुछ किताबें मार्केट में आ चुकी हैं और कुछ आने वाले समय में आएंगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप सबने 2018 के क्वेश्चंस को अपने सामने रख लिया होगा। 2018 में जो सवाल पूछे गए थे उन्हें अपने सामने रखिए ताकि इस सेशन में आपको सवाल और उनके जवाब अच्छे से समझ में आए।
प्रीवियस प्रैक्टिस क्विज के सेशन 18 में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। कभी-कभी समाचार में उल्लिखित terminal high altitude area defence यानी THAAD क्या है? ऑप्शंस हैं इजराइल की एक राडार प्रणाली, भारत का घरेलू मिसाइल प्रतिरोधी कार्यक्रम, अमेरिकी मिसाइल प्रतिरोधी प्रणाली, जापान और दक्षिण कोरिया के बीच एक रक्षा सहयोग। प्रिय व्यूअर्स, थाड यानी terminal high altitude area defence US की एंटी बैलिस्टिक मिसाइल है। 2017 में यह मिसाइल काफी चर्चा में रही जब यूएस और उत्तर कोरिया के बीच तनाव बढ़ता दिख रहा था। अप्रैल 2017 में जब यूएस ने दक्षिण कोरिया में इस मिसाइल की खेप भेजनी शुरू की तो चीन और उत्तर कोरिया ने इस पर कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की। यह मामला यही नहीं थमा। 2017 के आखिरी में उत्तर कोरिया ने एक नई तरह की इंटरकॉन्टिनेंटल यानी अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया। इससे दोनों देशों के बीच फिर तनाव बढ़ा और अमेरिका ने अपने पश्चिमी तट पर इस मिसाइल की तैनाती बढ़ा दी। फ्रेंड्स, अमेरिका उत्तर कोरिया संबंध हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। लंबे समय से दोनों देशों में तनाव देखा गया, लेकिन हालिया कुछ समय में बातचीत का दौर भी चला। उत्तर कोरिया के राष्ट्रपति के मरने की खबरें भी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में छाई रही। ऐसे में इस पोर्शन से एक सवाल बनने की पॉसिबिलिटी बन जाती है, इसलिए हम शॉर्ट में दोनों देशों के संबंधों पर टाइमलाइन से आपको इन्फॉर्म करा देते हैं। 1994 में उत्तर कोरिया ने नाभिकीय हथियार बनाने की धमकियां दी। दोनों देशों ने बातचीत के बाद एक समझौता किया, इसे एग्रीड फ्रेमवर्क का नाम दिया गया। इसके बाद नाभिकीय हथियार न बनाने पर उत्तर कोरिया सहमत हुआ। 1998 में इंटरमीडिएट रेंज मिसाइल का परीक्षण किया गया। 2001 में अमेरिका में बुश सत्ता में आए और उन्होंने उत्तर कोरिया के खिलाफ कड़ा रुख अपनाया। दोनों देशों के बीच तनाव फिर बढ़ने शुरू हुए और एग्रीड फ्रेमवर्क समाप्त कर दी गई। बुश ने उत्तर कोरिया को एक्सेस ऑफ एविल देशों की सूची में शामिल कर दिया। इसमें दो और देश थे, इराक और ईरान। 2003 में उत्तर कोरिया ने एनपीटी यानी नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी से अपना नाम वापस ले लिया। दोनों देशों के बीच नए सिरे से वार्ता शुरू हुई, सिक्स पार्टी टॉक्स। इसमें जो चार अन्य देश शामिल थे वे हैं दक्षिण कोरिया, जापान, रूस और चीन। 2006 में उत्तर कोरिया का पहला नाभिकीय परीक्षण किया गया। 2009 में दूसरा नाभिकीय परीक्षण किया गया। 2009 में उन्हा यानी U N H A two space launch vehicle launch किया गया। 2016 में उत्तर कोरिया का हाइड्रोजन बम परीक्षण का दावा किया गया। 2017 में पहली अंतर महाद्वीपीय मिसाइल का परीक्षण। उसके बाद 2018-19 में दोनों देशों के बीच फिर से वार्ता का दौर चला। अप्रैल 2018 में दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया ने पनमुनजोम घोषणा पत्र जारी किया। जून 2018 में सिंगापुर में अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप और किम जोंग उन की मुलाकात हुई। 2019 में वियतनाम में दूसरी मुलाकात हुई। इस तरह पहले सवाल का सही उत्तर है ऑप्शन सी, अमेरिकी मिसाइल प्रतिरोधी प्रणाली। Question नंबर टू, जीपीएस तकनीक का उपयोग निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में हो सकता है? पहला, मोबाइल फोन प्रचालन। दूसरा, बैंकिंग प्रचालन। तीसरा, पावर ग्रिडों का नियंत्रण। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, एक दो और तीन। गाइस, यूपीएससी अपनी किसी भी परीक्षा में साइंस एंड टेक से प्रश्न बनाती है तो उसका फोकस मेनली ऐसी तकनीकों पर होता है जिनका महत्व रोजमर्रा के जीवन में बढ़ गया है। लगभग एक बड़ा वर्ग उन तकनीकों से रूबरू होता है और नेशनल सिनेरियो में उनकी अहमियत बढ़ गई है। आप परीक्षा के समय ऐसे सभी टॉपिक्स तैयार करें जो तकनीकें आम जनजीवन में काफ़ी प्रचलित हैं, जैसे फोर जी और फाइव जी तकनीक, L T E, G P S, printers, WiFi, Ethernet, broadband, internet protocol या जो भी तकनीक सुर्खियों में रहती है। अब आते हैं इस सवाल पर। डियर व्यूअर्स, हम इस बात का दावा तो नहीं करते, लेकिन आपको संकेत कर दें कि साइंस एंड टेक के ऐसे सवाल जो बहुत ही प्रचलित तकनीकों से जुड़े होते हैं वे कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं और उनके उत्तर में अमूमन सभी कथन सही होते हैं। इस बात की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। इसलिए जब पूरे पेपर में जब आप कम ही सवाल अटेम्प्ट कर पाए हों और आप अधिक उत्तर देना चाहते हो लेकिन श्योर नहीं हो, तो इन सवालों के उत्तर आप सभी सही ही चुने तो हर संभव यह कारगर हो सकता है। अब बात ज़रा जीपीएस की कर लेते हैं। जीपीएस यानी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम अमेरिका द्वारा विकसित तकनीक है जिससे किसी वस्तु की पोजीशन पता करने, वाहन के लिए नेविगेट करने और टाइमिंग की सेवाएं मिलती हैं।
इसके तीन सेगमेंट हैं, पहला स्पेस, दूसरा कंट्रोल और तीसरा यूजर सेगमेंट। आज जीपीएस का उपयोग हर क्षेत्र में हो रहा है, चाहे वह सैन्य हो या असैन्य। जीपीएस के उपयोगों को कुछ कैटेगरीज में बांटा जा सकता है, जैसे पहला लोकेशन, दूसरा नेविगेशन, तीसरा ट्रैकिंग, चौथा मैपिंग और पांचवा टाइमिंग। इसलिए इस सवाल में पूछी गई तीनों बातें सही हैं। मोबाइल फोन ऑपरेशंस में जीपीएस आम बात है। बैंकिंग प्रणाली में ऑनलाइन बैंकिंग और पैसे के आदान प्रदान करने में लगे वाहनों की ट्रैकिंग के लिए जीपीएस का यूज होता है। पावर ग्रिड्स में ऊर्जा उपकरणों के नेविगेशन और पावर सिस्टम में ऑटोमेशन में सुधार करने के लिए जीपीएस उपयोग में लाया जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, यानी सभी सही है। Question number third, Wannacry, Petya और इटर्नल ब्लू पद जो हाल ही में समाचारों में उल्लिखित थे, निम्नलिखित में से किसके साथ संबंधित है? ऑप्शंस है एक्सोप्लैनेट्स, प्रच्छन्न मुद्रा यानी क्रिप्टो करेंसी, साइबर आक्रमण या लघु उपकरण। दोस्तों बेसिकली यह सवाल करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है। 2017 में दुनिया भर के कई देशों के कंप्यूटर्स पर साइबर हमला हुआ। बताया गया कि Wannacry नाम के एक रैंसमवेयर से दुनिया भर के अहम कंप्यूटर सिस्टम पर हमला किया गया है, जैसे अस्पताल, बैंक और व्यापार आदि। भारत भी साइबर हमले से बच नहीं पाया। विशेषज्ञों का कहना था कि यह एक तरह का मालवेयर है जिसे साइबर क्राइम में यूज किया जाता है और इस एवज में गैरकानूनी रकम भी मांगी जाती है। गाइस, हम जानते हैं कि पूरी दुनिया में ज्यादातर कंप्यूटर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का उपयोग किया जाता है। ऐसे में यह रैंसमवेयर भी ऐसे कंप्यूटर सिस्टम को टारगेट करता है जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज पर चलते हैं। यह रैंसमवेयर हमारे सिस्टम की इंपॉर्टेंट फाइल्स को इंक्रिप्ट कर देता है और जब उन्हें डिक्रिप्ट करना होता है तो क्रिप्टो करेंसी की डिमांड की जाती है। 2017 में ही पेटिया और इटर्नल ब्लू नाम के रैंसमवेयर से साइबर अटैक की खबरें सामने आई। फ्रेंड्स, यहाँ जब क्रिप्टो करेंसी का जिक्र हुआ है तो हम इसके बारे में भी जान लेते हैं। दरअसल यह भी एक मुद्रा है, लेकिन यह भौतिक नहीं बल्कि एक वर्चुअल यानी आभासी मुद्रा है, या यूं कहें कि एक डिजिटल मुद्रा है। इसे क्रिप्टोग्राफी से सुरक्षित रखा जाता है, जिस वजह से इसकी जाली मुद्रा नहीं बनाई जा सकती। ज्यादातर क्रिप्टो करेंसीज विकेंद्रीकृत होती हैं और ब्लॉकचेन तकनीक नेटवर्क पर आधारित होती हैं। सबसे खास बात, इन्हें कोई केंद्रीय संस्था या प्राधिकरण जारी नहीं करता। इस तरह Question नंबर थर्ड का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी साइबर आक्रमण। Question नंबर फोर्थ, भारतीय क्षेत्रीय संचालन उपग्रह प्रणाली यानी Indian regional navigation satellite system IRNSS के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Irnss के तुल्यकाली जियोस्टेशनरी कक्षाओं में तीन उपग्रह हैं और भूतुल्यकाली यानी जियोसिंक्रोनस कक्षाओं में चार उपग्रह हैं। दूसरा, Irnss की व्याप्ति संपूर्ण भारत पर और इसकी सीमाओं के लगभग 5500 वर्ग किलोमीटर बाहर तक है। तीसरा, 2019 के मध्य तक भारत की पूर्ण वैश्विक व्याप्ति के साथ अपनी उपग्रह संचालन प्रणाली होगी। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या हैं?
ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन या कोई नहीं। डियर व्यूअर्स, इस Question को सॉल्व करने के लिए हमें कम से कम दो कथनों के बारे में सही जानकारी होनी चाहिए। फिलहाल पहले हम दूसरे कथन पर आते हैं। जैसा कि हमने अपने पिछले सेशंस में भी बताया है कि ऐसे कथन जिनमें फैक्ट के तौर पर किसी संख्या या वर्ष को पूछा जाता है, उनमें अक्सर संख्या या वर्ष को बड़ा बदलाव कर लिखा जाता है। जैसे 2009 की जगह 2019 या 1 मिलियन की जगह 10 मिलियन कर दिया जाएगा। ऐसे कथनों पर ध्यान दीजिए, ऐसे कथन ज्यादातर गलत होते हैं। यहाँ दूसरे कथन में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। Irnss की कवरेज पूरे भारत और सीमा के लगभग 1500 वर्ग किलोमीटर बाहर तक है, ना कि 5500 वर्ग किलोमीटर तक। फ्रेंड्स, Irnss यानी Indian regional navigation satellite system भी अमेरिका के जीपीएस की तरह ही है, जिससे नेविगेशन किया जा सकता है। Irnss को नाविक भी कहा जाता है, यानी navigation with Indian constellation system. यह एक क्षेत्रीय नेविगेशन प्रणाली है जिसे भारत विकसित कर रहा है। इसकी रेंज यानी कवरेज पूरे भारत तक होगी ही, इसके आगे भी यानी सीमाओं से 1500 वर्ग किलोमीटर दूर तक की कवरेज की जा सकेगी। इससे दो तरह की सेवाएं मिल सकेंगी। पहली एसपीएस यानी स्टैंडर्ड पोजीशनिंग सर्विस, जिसे सभी लोग यूज कर सकेंगे। दूसरी रेस्ट्रिक्टेड सर्विसेज यानी प्रतिबंधित सेवाएं, ये सेवाएं कुछ यूजर्स को ही मिलेगी जिन्हें सरकार अनुमति दे। Irnss से 20 मीटर से भी ज्यादा की सटीकता के साथ किसी वस्तु की पोजीशन का पता लगाया जा सकेगा। इस नेविगेशन सिस्टम को कहां-कहां यूज किया जा सकेगा यह भी देख लेते हैं। तो इसे यूज किया जा सकेगा जमीनी, हवाई और समुद्रिक नेविगेशन के लिए, आपदा प्रबंधन, वाहनों की ट्रैकिंग और नौकाओं का प्रबंधन, मोबाइल फोन में उपयोग किया जा सकेगा, टाइमिंग, मैपिंग और भूविज्ञान से जुड़े डेटा को कैप्चर करने में, वाहन चालकों के लिए विजुअल और वॉइस नेविगेशन भी इसके द्वारा किया जा सकेगा। अब इस सवाल के पहले और तीसरे कथन पर आते हैं। बता दें कि पहला कथन सही है। Irnss के 7 उपग्रह हैं, जिनमें 3 जियो स्टेशनरी जबकि 4 जियो सिंक्रोनस कक्षाओं में हैं। तीसरा कथन गलत है, जैसा कि आपको बताया गया है कि यह एक क्षेत्रीय नेविगेशन प्रणाली है, ना कि वैश्विक। फ्रेंड्स, हम यहाँ उन नेविगेशन सिस्टम के बारे में भी बता दें जो अलग-अलग देशों में विकसित किए गए हैं, जैसे बेइदू चीन, गैलीलियो यूरोपीय संघ, ग्लोनास रूस, QZSS यानी quasi zenith satellite system Japan, GPS global positioning system US. इस तरह Question नंबर 4 का सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी केवल पहला कथन ही सही है। Question नंबर 5, निम्नलिखित परिघटनाओं पर विचार कीजिए। पहला, प्रकाश गुरुत्व द्वारा प्रभावित होता है। दूसरा, ब्रह्मांड लगातार फैल रहा है। तीसरा, पदार्थ अपने चारों ओर के दिक्काल को विकुंचित यानी वाप करता है। उपर्युक्त में से अल्बर्ट आइंस्टीन के आपेक्षिकता के सामान्य सिद्धांत का या के भविष्य कथन कौन सा या कौन से है या हैं, जिसकी या जिनकी प्रायः समाचार माध्यमों में विवेचना होती है।
ऑप्शन हैं केवल एक और दो, केवल तीन, केवल एक और तीन, एक, दो और तीन। गाइस 1915 में एल्बर्ट आइंस्टाइन के आपेक्षिकता के सामान्य सिद्धांत को पब्लिश किया गया। इस सिद्धांत में आइंस्टाइन ने खगोल विज्ञान से जुड़ी कुछ अहम बातों की भविष्यवाणी की थी। बाद में कई ऐसे प्रयोग हुए जिनमें आइंस्टाइन की ये बातें सही साबित हुई। वैज्ञानिकों को ऐसे कई प्रमाण मिले जिससे इस बात का पता चला कि किसी भी खगोलीय पिंड से जब विकिरण यानी रेडिएशन का फैलाव होता है तो उसका कारण ब्लैक होल्स है। आपको बता दें कि तीनों ही कथन आइंस्टाइन की आपेक्षिकता के सामान्य सिद्धांत से संबंधित हैं, इसलिए इसका उत्तर डी होगा।